Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto market news के ऊपर। तो फ्रेंड्स मार्केट में जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज लगेगी सबको बारी बारी से कवर करते चलेंगे। तो फ्रेंड्स चलो शुरू करते हैं सबसे पहले वाले न्यूज़ के साथ में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जाए तो जो अर्जेंटीनियन सिक्योरिटीज है जो कि रेगुलेटर, तो उन्होंने लॉन्च किया है यहाँ पे inovation hub. और ये जो inovation hub की उन्होंने लॉन्चिंग की है, ये क्या काम करने वाला है, तो यहाँ पे वो लोग डिस्कस करेंगे जो रेगुलेटेड crypto इन्वेस्टमेंट के तौर पे जो भी वहाँ पे, अ, समस्याएं या दिखते हैं, जो भी यहाँ पे मतलब एक तरह से यहाँ पे डिस्कशन केंद्र आप मान सकते हो, जो कि वहाँ के फिनटेक इन्वेस्टमेंट और crypto इन्वेस्टमेंट के तौर पर वहाँ पे की जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी डिटेल में, इसलिए क्योंकि ये जो एक नई तरह की पहल देखने को मिली, जो नई तरह का inovation hub crypto के लिए जो उन्होंने सेटअप किया है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा हम लोग जो है डिटेल्स में यहाँ पर देखेंगे। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं तो यहाँ पर जो सी एन बी अगर देखो तो जो नेशनल सिक्योरिटीज कमीशन है, जिसको कि वहाँ पे अर्जेंटीनियन सिक्योरिटीज वॉचडॉग के नाम से भी जाना जाता है या कहा जाता है, उन्होंने रिसेंटली जो है लॉन्च किया है inovation hub, जिसका कि गोल है कि जो कन्वर्सेशन है उसे एडवांसिंग करने का, साथ ही साथ ये किसके बारे में है तो Cryptocurrency और जो फिनटेक इन्वेस्टमेंट है ये दोनों सेक्टर के बारे में है। अब यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है ना वो बोलती क्या है कि वो लिंक करेगी दोनों को, प्राइवेट एंटिटीज को और इंस्टीट्यूशंस को, दोनों को लिंक करेगी। और उसके अलावा जो है उस पर एडवांस न्यू फिनटेक और crypto रेगुलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स जो है मार्केट के, वो अप्लाई करते हुए इस पर डिस्कशंस वगैरह जो है की जाएंगी, इनके बारे में राय मसौदा जो कहा जाता है ना वो उस तरह से यहाँ पे निकल कर आएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लगभग आपको सब ये न्यूज़ समझ में आ गया होगा, बट फिर भी हम लोग थोड़ा सा और डिटेल में आएंगे। नीचे में और भी इसके सारे में, बारे में मतलब एक्सप्लेनेशन दी गई है, जैसे कि यहाँ पे है कि प्रेसिडेंट जो है सी एन बी के, उन्होंने यहाँ पे कुछ ऑप्टिमिस्टिक फ्यूचर जो है आपको इस इनिशिएटिव की जो उन्होंने पहल की है उसके बारे में कुछ बातें जो है की गई की हैं, जिसको कि यहाँ पे देख लो आप हाईलाइट करके यहाँ पे नोट किया गया है। तो चलो इसे थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स बात की जाए तो मेनली इनका ये कहना है कि जो इमरजेंस है किस चीज़ का लेकर, तो crypto एसेट्स और फिनटेक का जो इमरजेंस का मतलब आप समझ रहे हो, कोई भी चीज़ जो नहीं होती है जो कि इमर्ज हो रही है ब्रॉड वे में डेवलप हो रही है, उसको लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, वो इंक्रीज हो रही है, पॉपुलैरिटी हासिल कर रही है। तो उसी तौर पे ये जो crypto एसेट्स है आपको पता है कि वहाँ पे जब रेगुलेशन हुआ है तो इसका मतलब अडॉप्ट तो किया जा रहा है रेगुलेट करने के बाद से अपना कुछ नियम गाइडलाइंस के साथ में। तो उसी तरह से जो एमर्ज हो रही है तो वहाँ पर इनका कहना है कि to work together with the sector, मतलब जो भी सेक्टर है जैसे कि उसके साथ साथ में वर्क करना, जैसे कि दो सेक्टर की यहाँ पे बात की गई, आप देख सकते हो crypto एसेट्स और फिनटेक। तो यहाँ पे दोनों का कहना है कि साथ में काम करना मिलजुल के, ताकि हम एक जनरेट कर सके रेगुलेटरी एंड पॉलिसी फ्रेमवर्क इस रिगार्ड में, मतलब इस दोनों के रिगार्डिंग में। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे अगर आए तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो इनिशिएटिव इन्होंने ये शुरू किया है इसका जो एम है वो मेनली क्या है, तो प्रोटेक्शन, मतलब इंप्रूव करना किस चीज़ को, तो प्रोटेक्शन, जो प्रोटेक्शन है इनके जो फ्रेमवर्क है ना, जैसे कि रेगुलेशन आ गया, फ्रेमवर्क का मतलब ही आप समझ लो रेगुलेशन की बात की जा रही है, crypto एसेट्स और फिनटेक को लेकर जो उन्होंने, उन्होंने रेगुलेशन तैयार किया अपने यहाँ पर, उसकी प्रोटेक्शन के बारे में बात हो रही है कि उसके प्रोटेक्शन को इंप्रूवमेंट करना है।
ताकि जो है जो इन्वेस्टर्स है ना वो किस चीज़ से बच सकें। तो इनका कहना है कि जो क्वाइट अनफॉर्चुनेट फेनोमेना होता है, जो घटना होता है ना, जो कि फॉर्चुनेट नहीं होता है, जो कि आए दिन आपको crypto market में देखने को मिलता है, जिसको कि आप जनरली अगर साफ साफ सेंस अगर निकालना चाहो तो शॉर्टकट में देख के समझ लो, वो, वो जो आपकी मार्केट है ना, वोलेटिलिटी जो बात करते हैं, सॉरी वोलेटाइल, बहुत ज़्यादा आपको पता है मार्केट हाई जाता है, लो जाता है। एक दिन में मार्केट में दस परसेंट से लेके हज़ार परसेंट तक भी, दस हज़ार परसेंट तक भी किसी किसी कॉइन में ग्रोथ देखने को मिलता है। साथ ही साथ सेम वे में उतना का ज़्यादा डंप भी देखने को मिलता है। मतलब crypto market में बहुत ज़्यादा प्राइस जो है गैप बनाता है, बहुत ज़्यादा प्राइस फ्लैक्चुएट होता है। तो उस तरह के रिस्क जो आए दिन ऑकर होते हैं उनसे भी इन्वेस्टर को बचाना, इस तरह की भी जो मुहिम है इन्होंने इस inovation hub में शुरू करेंगे और इस यहाँ पे बातचीत और उसके बारे में राय वगैरह निकल कर आएंगे। तो फ्रेंड्स लगभग जो भी बातें थी मैंने अपने तरफ से बताने की कोशिश की है, तो आपको शायद समझ में आया होगा। अब हम लोग साथ ही साथ और भी मार्केट में न्यूज है उसे भी कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स अब ये बात की जाए तो यहाँ पे आपको जो बिटकॉइन के एटीएम ऑपरेटर है उनको पे उन पे कुछ आरोप लगते हुए देखने को मिल रहे हैं। उन, यहाँ पे कहना है कि जो बिटकॉइन एटीएम ऑपरेटर है न्यू ईयर के अंदर में ये क्या कर रहे हैं, तो जो भी अवैध जो काम या अवैध जो बिजनेसेस व्यवसाय करने वाले जो क्रिमिनल हैं उनको ये अट्रैक्ट कर रहा है। कौन? तो बिटकॉइन एटीएम ऑपरेटर। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे में आएंगे तो यहाँ पर भी कुछ समझने के लिए सब मतलब बातें जो है निकल कर आ जाएंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात किया जाए तो एक बिटकॉइन एटीएम ऑपरेटर, एक बिटकॉइन एटीएम ऑपरेटर है जिसको कि यहाँ पे आरोप लगते हुए देखने को मिला न्यूयॉर्क के अंदर में कि वो जो है इलीगल बिजनेस जो है रन कर रहा है, उसमें वो शामिल है, वो अट्रैक्ट कर रहा है। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि जो marketed towards individuals engaged in criminal activities, वो मतलब क्रिमिनल्स जो कि इस तरह के गलत कार्यों में इंगेज होते हैं उन्हें वो अट्रैक्ट कर रहा है, वो इस तरह के इलीगल बिजनेसेस में सम्मिलित होने का बात जो है निकल कर आ रहा है। तो अब जो डिस्ट्रिक्ट के अटॉर्नी है जो चार्ज में है, उन्होंने बात करते हुए बोला, रॉबर्ट टेलर जो है उन्होंने बोला कि ये जो है आपका जो लेंथ वगैरह मतलब बिटकॉइन जो आपको जिसके बारे में उनका बोलना है कि जो बिजनेसेस वगैरह जो चल रहा है यहाँ पे है कि वो डायरेक्टली वे में जो है अट्रैक्ट कर रहा है किसको, तो क्रिमिनल को, गलत काम को करने में इस तरह की बातें जो है निकल कर आई है। इस पे और भी ज़्यादा आगे स्पष्टीकरण देते हुए यहाँ पर देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये पहला तरह का मुझे जहाँ तक लगता है इस तरह का केस देखने को मिला है जो कि बिटकॉइन एटीएम ऑपरेटिंग सिस्टम से यहाँ पे इंक्लूड है। तो फ्रेंड्स वैसे भी ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आपको पता है बिटकॉइन में आए दिन आपको जो है स्कैम देखने को मिलते हैं और ये पहला बार नहीं है कि जो क्रिमिनल इन्वॉल्वमेंट्स की बात की जा रही है। बिटकॉइन फ्री है, वहाँ पे कोई भी इंडिविजुअल अपना पैसा लगा सकता है। तो इसी तरह से यहाँ पर भी अगर क्रिमिनल का इन्वॉल्वमेंट्स हुआ है तो वो हो सकता है, जिस इसी कारण से गवर्नमेंट जो है स्ट्रिक्ट रवैया अपनाती है या फिर रेगुलेशन की बात करती है, जो कि बहुत सही है। आप अपना कायदा कानून रेगुलेशन बनाओ हर चीज़ के लिए, एकदम सही है। तो फ्रेंड्स यही बात यहाँ पे कहना था कि इनको लगता है कि जो बी टी, बी टी, मतलब बिटकॉइन एटीएम ऑपरेटर है, इनको लगता है कि जो क्रिमिनल्स है जो गलत तरह के काम करते हैं उनको ये बहुत अट्रैक्ट कर रहा है, उनका यहाँ पर अवैध कामों में इसके वजह से हेल्प मिल जा रही है। तो साफ तौर से यहाँ पे ये बात थी। तो चलो फ्रेंड्स मार्केट में और भी न्यूज़ है उसे भी देखते हैं।
तो फ्रेंड्स अब इस न्यूज़ के ऊपर बात की जाए तो यहाँ पे कहना है कि जो सेक है वो रिस्क को वायलेट करते हुए जो प्रोसीड्योर है, एडमिन प्रोसीड्योर जो एक्ट होता है उसे रिजेक्ट कर सकता है स्पॉट बिटकॉइन ईटीपी को लेकर, जो कहते हैं ग्रे स्केल के कौन, तो सीईओ वगैरह कहते होंगे। तो चलो फ्रेंड्स यहाँ पे आते हैं, तो यहाँ पे देख लो ग्रे स्केल को जो इन्वेस्टमेंट है सीईओ ये एक्सप्लेन करते हुए बोलते हैं कि जो US securities and exchange commission है, जिसको कि शॉर्ट कट में से कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में, तो ये क्या कर सकता है, तो ये पोटेंशियली जो है मतलब वायलेट कर सकता है जो administrative procedure act by not approving, sorry ये जो एक्ट है ना इसको ये वायलेट कर सकता है, इसका उल्लंघन कर सकता है और जो अप्रूव करना है spot bitcoin exchange traded fund ETF को, उसे ना अप्रूव करते हुए वो इस एक्ट का उल्लंघन करे, करेगा या कर सकता है। इस तरह की बातें जो है यहाँ पर इन्होंने कहा है सेक डिपार्टमेंट को लेकर। तो चलो फ्रेंड्स लगभग मार्केट में यही जो न्यूज़ थे मैंने सब अपडेट कर दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सपोर्ट करो सब्सक्राइब करके, ताकि मार्केट से रिलेटेड जितने भी क्रिप्टो की न्यूज़ आती है मेरे चैनल पर अपडेट हो जाए। और अभी आपको रात में फिर से मेरे चैनल पर वीडियो आती है और एक वीडियो आती है ऐसी जिसमें कि मैं दो तीन मिनट का टाइम लेकर लगभग मार्केट से टॉप टेन से भी ज़्यादा न्यूज़ को कवर करता हूँ, तो वो वीडियो तो जरूर देखना। इधर दो तीन दिन से मैं नहीं डाल पा रहा था, उसके लिए सॉरी। तो चलो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।